बेलापुर नाम के गाउं में आलोक नाम का एक व्यक्ति अपनी पत्नी शोभा और बेटी मीनू के साथ रहता था आलोक बड़ी मुश्किल से अपना और अपने परिवार का गुजारा कर पाता था उसके पास ना तो कोई जमीन थी जिस पर वो खेती कर सके और ना ही कोई दुकान थी जिसके साहारे वो अपना घर चला सके शोभा अब हमारी मीनू भी धीरे धीरे बड़ी हो रही है और मेरे पास तो कोई जमापूंजी भी नहीं है पता नहीं कैसे पढ़ा पाऊं गाउसे ए भगवान हमारी मदद कर गाउं में अगर किसी के घर की या खेट की साफ सफाई करनी होती थी तो वो आलोग कर दिया करता था जिससे उसकी थोड़ी कमाई हो जाती थी मगर ये रोज का नहीं था कभी उसे काम मिलता था तो कभी वो बेरुजगार रहता था क्या करूं शोभा कोई पक्का काम मिलता ही नहीं जिससे की अच्छी कमाई हो जाए आलोग किसी पक्के काम की तलाश में निकल पड़ता है काम तलाश दे तलाश दे, उसे शाम हो जाती है और वो घर आ जाता है सुभा अगर कुछ खाने के लिए बनाया है तो दे दे, मुझे बहुत जोरो की भूख लग रही है जी, आज के लिए थोड़ा सा आट और सबजी बची थी, वो बना दी है, पर ना जाने कल का क्या होगा? ओहो, अब क्या कर सकते हैं, जो है वही ला दे, मैं खुद काम की तलाश में सुभा से भटक रहा हूँ, लेकिन कहीं काम नहीं मिल रहा, मैं तो परेशान हो चुका हूँ, जी, आप दुखी मत हो ये, भगवान ने चाहा तो जल्दी ही हमारे अच्छे दिन आएंगे, आज तो रोटी सब्जी, ये तो बहुत अच्छी बात है, इसी रोटी सब्जी से मेरा काम बन जाएगा, आलोख खोश होते हुवे शोभा से कहता है, सोभा, मेरे दिमाग में एक जबरदस्ट आइडिया आया है, जिससे मेरी अच्छी कमाई होगी, बोलो, क्या तो मेरा साथ दोगी हाँ, हाँ, कहो, क्या आइडिया है, मैं सोच रहा हूँ, क्यों ना रोटी सब्जी बना कर बेचू, जी आइडिया तो अच्छा है, पर हम उसे बेचेंगे कहा, हमारे पास तो कोई जगा भी नहीं है, हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं, खेर, अब कुछ और काम ढूटता ह अगले दिन आलोग काम की तलाश में निकल जाता है, लेकिन सारा दिन भटकने के बाद भी उसे कोई काम नहीं मिलता, और वो निराश होकर एक पेड़ के नीचे आकर बैठ जाता है, तब ही एक आदमी उसके पास आता है और उससे कहता है, अगर आप बुरा ना मानो तो मैं एक बात पूछूँ, जी कहिए, आप कुछ परेशान दिख रहे हैं, क्या बात है, जी दरसल मैं काम की तलास में हूँ, लेकिन कहीं बात नहीं बन रही, सोचा था कुछ बना कर बेचूंगा, लेकिन उसके लिए जगह नहीं है मेरे पास, जगह नहीं है मतलब, मतलब मेरा गर बहुत ही छोटा है और मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं नहीं जगह खरीद सकूँ ओहो तो ये बात है वैसे मैं आपकी मदद कर सकता हूँ मेरे पास इस काउं में बहुत सारी जमीन है अगर आप चाहें तो उस जगह का इस्तिमाल कर सकते हैं और जब आपकी कमाई अच्छी होने लगे तो उसमें से कुछ पैसे आप मुझे भी दे दीजिएगा जी आपका बहुत बहुत सुक्रिया राजीव आलोग को अपनी जमीन दिखा देता है जिसके बाद आलोग वहाँ पर अपना रोटी सबजी बेचने का काम शुरू कर देता है साथ ही शोभा भी आलोग की मदद के लिए आजाय करती थी आलोग की रोटी बिजनेस का काम बहुत अच्छे से चलने लग जाता है सभी को उसकी रोटी सबजी बहुत पसंद आती है उसके दुकान पर ग्राकों की भीर लग जाये करती है आलोक अच्छी कमाई करने लग जाता है उस कमाई से वो धीरे धीरे अपना सारा कर्ज उतार देता है फिर एक दिन वो राजीव के घर जाता है अज मेरे यहां कैसे आना हुआ जी मैं विलकुल ठीक हूँ ये रहे आपके पैसे बुरे वक्त मैं आपने मेरा साथ दिया उसके लिए आपका बहुत भवत धन्यवाद इसके बाद आलोक हर महीने राजीव को पैसे देने लगता है एक दिन राजीव पैसे लेते हुए कहता है आलोक मैं तुम्हारी महनत देखकर बहुत खुश हूँ मैं सोच रहा था मैं ये जमीन तुम्हारे नाम ही कर देता हूँ इसके बदले तुमसे जितना हो सके उतने पैसे मुझे देते रहना ये क्या बात कर रहे हैं आपकी जमीन अब मेरे नाम इस बात से आलोग बहुत खुश होता है अब वो अपने काम को और भी मेहनत और लगन के साथ करता लेकिन एक दिन जब आलोग रोटी सबसी बेच रहा था तब ही अचानक उसकी दुकान पर पुलिस आ जाती है बाई कौन है इस दुकान का मालिक जल्दी से बढ़ा उसे साहब ये तो मेरी ही दुकान है मैं ही इसका मालिक हूँ बताईए क्या बात है ओहो तो तुम ही हो वो है जिसने इस जमीन के मालिक को डरा दमका कर ये जमीन अपने नाम करवा ली चल भाई चल मेरे साथ चल जेल की हवा खाने है मगर साहब मैंने तो ऐसा कुछ भी नहीं किया दरासल इस जमीन के मालिक तो राजीव जी है अभी हाल ही में उन्होंने अपनी ये जमीन मेरे नाम की है अच्छा, तो फिर लेकर चल, मुझे उस राजीव के पास, चल क्यों भई, क्या इसकी दुकान की जमीन तुम्हारी थी, जिसे तुमने इसे कुछ महीने पेड़े बेच दिया है ये अब कैसी बाते कर रहे हैं सर, कौन सी जमीन, मैं तो इसे जानता भी नहीं हूँ कौन हो भाई तुम, और मुझे पर जुटा इल्जाम क्यों लगा रहे हो लेकिन आपने ही तो मुझे रोटी सबजी की दुकान खोलने के लिए वो जमीन दी थी और कुछ महीनों बाद वो मेरे नाम भी कर दी थी ये क्या बकवास किये जा रहे हो, मैं नहीं जानता तुम्हे बे कानी तो बहुत अच्छी बना लेते हो, अब चलो जेल, वहां की हवा खाने, वहीं तुम्हारी अकल ठिकाने आएगी, चला तभी पुलिस आलोग को गिरफतार कर लेती है तभी पुलिस की गाड़ी आलोग के घर के बाहर आकर रुकती है अंदर जाकर आलोग अपनी पत्नी को सारी बाद बताता है ये तो बहुत बुरा किया उन्होंने हमारे साथ, अब हम आपके बिना क्या करेंगे शोभा, जब तक मैं वापस नहीं आ जाता, तुम्हें ही ये घर संभालना होगा और हाँ आपना और मीनू का ध्यान रखना मेरी बात मानो तो, जब तक मैं वापस नहीं आता, तुम अपने माय के चली जाओ, मीनू को लेकर नहीं, उन्होंने आपके साथ गलत किया है, मैं चुप नहीं बैटूंगी अब कोई फाइदा नहीं है सोभा, सब खत्म हो गया, कुछ सालों बाद जेल से छूटते ही मैं तुम्हें लेने आऊंगा इसके बाद आलोक मीनू और शोभा को गले लगा लेता है, और तीनों फूट फूट करोने लगते हैं, तभी पुलिस आलोक को अपने साथ लेकर चली जाती है तक्रीबन तीन साल जेल में गुजारने के बाद आलोक वापस शोभा और मीनू को लेने उसके माय के जाता है इसके बाद आलोक दोनों को लेकर घर आ जाता है, घर आकर वो शोभा से कहता है शोभा तुम खाना बनाओ तब तक मैं आता हूँ लेकिन आप कहां जा रहे हैं? उस राजीव से पूछने कि उसने आखिर मेरे साथ ऐसा क्यों किया? इसके बाद आलोक राजीव के घर जाता है, लेकिन उसके घर पर तो ताला लगा हुआ था आसपास के लोगों से पूछने पर पता चलता है कि वो एक साल पहले ही गाउँ छोड़ कर जा चुका है इसके बाद आलोक वापस अपने घर आ जाता है अब छोड़िये जी, उसको उसके किये की सजा तो भगवान जरूर देगा अब आप अपने जीवन में आगे बढ़ने की सोचिए कि कौन सा नया काम ढूड़ना है हाँ सोभा, अब तो बारा से कोई नया काम ढूड़ना पड़ेगा वैसे जेल में मैंने काम करके कुछ पैसे कमाए है जब तक मुझे कोई नया काम नहीं मिल जाता, तुम इन ही से काम चलाओ तब ही आलोक का दोस राजू से मिलने आता है क्या हाल है असोग भाई, वैसे उस राजीव ने तिरे साथ बहुत बुरा किया भाई छोड़ उन सब बातों को, बीती बातों को क्या याद करना अब मैं आगे के बारे मैं सोच कर नए काम की तलाश में हूँ बिल्कुल सही का तुमने, वैसे तुमारे गाउं से कुछ दूरी पर एक शहर है वहाँ रेस्टरॉंट और ढाबे बहुत कम है अगर तुम चाहो, तो वहीं जाकर अपनी रोटी सबजी बेच सकते हो ठीक है भाई, मैं सोचता हूँ इसके बाद अगले दिन शोभा से कहकर, आलोग शहर की ओर निकल पड़ता है यहां तो एक भी जगह ऐसी नहीं दिख रही, जहां मैं रोटी सबजी लगा सकूँ पर वापस किसी से जमीन लेने की गलती मैं नहीं कर सकता हाँ, यह ठीक रहेगा, साइकल पर रोटी सबजी बेचूंगा इसके बाद जो थोड़े बहुत पैसे की बचत उसने जेल में रहकर की थी, उनसे वो एक साइकल खरीदता है इसके बाद आलोग रोजगाउं से आना जाना करता है, साइकल पर घूम घूम कर रोटी सबजी बेचता है सभी आलोग की रोटी सबजी खाने लगते हैं, धीरे धीरे उसकी कमाई काफी अच्छी होने लग जाती है जिससे वो शहर में किराय पर घर ले लेता है और अपनी पत्नी और बेटी को भी अपने साथ शहर में रखता है अब उसकी आर्थी किस्तिती बहुत अच्छी होने लगती है एक दिन आलोग रोटी सबजी बेच रहा था, तब ही उसे शोर सुनाई देता है जब वो वहाँ जाकर देखता है तो सड़क हाथसे में एक आदमी की जान चली गई होती है जिसके कारण वहाँ भीड लगी होती है जब आलोग पास आकर देखता है तो वो हैरान रह जाता है वुम्रित व्यक्ति कोई और नहीं बलकि राजीव था इसका मतलब राजीव गाउं से भाग कर यहां रह रहा था अगवान ने उसको उसके किये कि सजा दे दी रामनगर के एक छोटे से गाउं में कमला नाम की एक बूढ़ी औरत रहती थी वो इतनी गरीब थी कि उसके पास दो वक्त का भोजन भी सही से नहीं हो पाता था वो अकेले ही रहती थी उसके घरवालों में से उसके साथ कोई भी नहीं रहता था उसके बेटे और बहु की मृत्यू हो चुकी थी और उसके पोता-पोती शहर में रहते थे पता नहीं आज कुछ खाने को बचा है भी या नहीं देखती हूँ कमला देखती है थोड़ा सा आटा बचा है कमला उसी आटे से दो रोटी बनाती है जब कमला रोटी बना कर खाने जा रहे थी तब उसे एक कववे की आवाज आती है कववे की आवाज सुनकर वो बाहर आती है अरे इसके पैर में तो बहुत गहरी चोट लगी है ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ दिचारा दर्ब से कड़प रहा है कमला उस कववे को साथ लेकर आती है और उसके पैर पर दवाई लगा देती है लगता है ये कववा भूखा भी है कमला ने अपने लिए जो दो रोटी बनाई थी उसमें से वो एक रोटी उसे दे देती है और वो कववा रोटी को खा लेता है और फिर वहाँ से चला जाता है अगले दुन शाम में वापस उसी वर्थ वो कववा फिर आता है और चिलाने लगता है लगता है फिर वही कववा आया है कमला वापस अपनी रोटी में से एक रोटी दे देती है कुछ तिनों तक यही चलता है वो शाम को कमला को आवाज लगाता और कमला अपने में से एक रोटी उसे खिला दिया करती थी एक दिन वो कववा कमला से कहता है मुझे तुमने कई बार भोजन करवाया है बताओ तुम्हें क्या चाहिए जो भी चाहोगी वो मैं तुम्हें दूंगा मुझे बहुत कुछ नहीं चाहिए बस इतना चाहिए कि मेरा गुजारा चल जाए और दो वक्त का भरपेट भोजन मिल पाए ठीक है जैसा तुम चाहो कवा कमला को उसकी जरूरत की सभी चीजने लाकर दिया करता था एक दिन गाउं में बहुत बड़ी बार आजाती है इस बार में कमला की छुट्री बहचाती है हे भगवान ये क्या हो गया मैं कहां रहूंगी क्या खाऊंगी कुछ दिनों तक वो कवा कमला के पास नहीं आता है लगातार छे दिनों से कमला भूकी थी छे दिन बाद कवा कमला के पास आता है जब वो आता है तब वो देखता है कमला की हालत बहुत खराब है वो चल भी नहीं पा रही है और अब उसका अंतिन समय भी आ गया है एक राक्षस काला बादल बनका यहाँ पर बाढ़ ला दिया था ताकि मैं तुमसे ना मिल पाऊं मैं जहां जहां जाता हूँ वो मेरे पीछे पीछे आता है इसी वज़ा से मैं तुम्हारे पास नहीं आ पा रहा था कोई बात नहीं बताओ तुम्हारी आखरी इच्छा क्या है मैं उसे पूरा करूँगा मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे पोता-पोती जो शहर में रहते हैं उनको मेरे पास लेकर आओ मैं उन्हें आखरी बार गले से लगाना चाहती हूँ अच्छा, ठीक है कोई अपने जादू से देखता है कि वो कहा है कमला के पोता-पोती जिस शहर में रहते हैं कोई वहाँ चला जाता है और उनसे कहता है तुम्हारी दादी की तवियत बहुत खराब है वो अपने आखरे दिन में आ चुकी है उनकी हालत बहुत खराब हो गई है और वो अपने अंतिम समय में तुम दोनों को देखना चाहती है ये सुनकर कमला के पोता-पोती कववा के साथ आने के लिए मान चाते हैं कववा अपने उपर दोनों को बिठा कर लाता है जब वो सभी वहाँ पहुचते हैं तब तक कमला की मृत्यों हो चुकी होती है वो देख सभी बहुत दुखी होते हैं और कमला की ओर देखने लगते हैं ये नहीं हो सकता मैं कमला की आखरी इच्छा पूरी नहीं कर पाया ये सुनकर कववा जोर जोर से रोने लगता है कैसी इच्छा वो तुम दोनों को आखरी बार गले से लगाना चाहती थी हम लोगों ने कभी अपनी दादी से मिलने की कोशिश भी नहीं थी फिर भी वो अपने अंतिन समय में हमें ही याद कर रही थी कववे, तुम तो जादोई कववे हो तुम्हारे पास कोई न कोई उपाय जरूर होगा हमें बस एक बार अपनी दादी से गले लगा कर माफी मागने दो मुझे नहीं लगता है मगर कमला के लिए हर वो कोशिश करूँगा जिससे उसकी अंतिमिच्छा पूरी हो तो वो उसी वक्त वहां से उड़कर दूर गाउं के किनार अपने बाबा का इंतजार करने लगता है जिन्होंने उसे ये जादूई शक्तियां दीती बाबा, मुझे एक मरे हुए इंसान को कुछ वक्त के लिए वापस लाना है मेरे लिए ये बहुत ज्यादा जरूरी है कृपया करके आप मुझे कोई उपाए बताएं इसके लिए तो बहुत बड़ा बलिदान देना होगा जिसमें खत्रा भी बहुत है मैं कोई भी खत्रा उठाने के लिए तैयार हूँ बाबा, आप बस मुझे उपाए बताईए तो सुनो, तुम उस इंसान को वापस ला सकते हो मगर उसके लिए तुम्हें किसी और को उसकी जगा भेजना होगा और जब तक वो इंसान धर्ती पर रहेगा उसके बदले कोई और मरा रहेगा मगर इसमें एक खत्रा है अगर एक पल भी देर हुई तो वो इंसान धर्ती पर ही रह जाएगा और उसके बदले जो मरा है वो मरा ही रह जाएगा कववा बिना कुछ सोची कमला के पास जाता है उसे एक घंटे के लिए वापस बुलाता है और तोप की जान ले लेता है जैसे उसके वो मरता है कमला जिंदा हो जाती है कमला उठती है तो अपने सामने अपने पोता-पोती को देख कर बहुत खुश हो जाती है बच्चो तुम दोनों को मैंने बहुत याद किया दिन राद बस तुम दोनों के बारे में सोचती थी हाँ दादी, हमें माफ करतीजे हम कभी आपकी इज़त नहीं कर पाए और नहीं आपके साथ कुछ वक्त बिटा पाए हाँ दादी, हमें माफ करतीजे कोई बात नहीं बच्चो, मैं तुम दोनों से बिलकुल नाराज नहीं हूँ कमला उन्हें जी भर कर प्यार करती है, क्योंने वक्त का पता ही नहीं चलता है और एक घंटा होने ही वाला होता है मगर मैं यहां कैसे आई, मैं तो मर गई थी न अरे हम तो भूली गए, दादी वो बेचारा का हुआ, हमें आपके पास लाया उसने एक घंटे के लिए अपनी जान दे दी, ताकि आप हमारे पास आ सके और हम आपसे मिल सके तब तो बच्चों मुझे जाना होगा, मैं उसकी जान नहीं ले सकती आखे रुसी की बज़े से मेरी ये अंते मिच्छा पूरी हो सकी है जैसे ही कमला जाने लगती है, उसके दोरों पोता-पोती उसे पज़ाश करोने लगते हैं और कमला उन्हें चुप कराने लगती है बच्चों, तुम दुखी मत हो, तुम दोनों से आकरी बार मैं इतने अच्छे से मिल सकी ये मेरे लिए काफी है, अब मुझे मत रोको, मुझे जाना होगा कमला कवा के पास जाती है और अपनी जगह उसकी जान वापस लाना चाहती है मगर ऐसा कुछ नहीं हो पाता है, क्योंकि कमला से एक मिनट की देर हो गई थी हे भगवान, ये मैंने क्या कर दिया मैंने अपनी बज़े से इस बिचारे कववे की जान ले ली नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता मुझे उसे वापस लाना ही होगा बच्चो, तुम दोनों यहीं रुको मुझे पता लगाना होगा, कववा ने कहां से शक्तिया ली थी अब उसकी जान वापस लानी होगी दादी, मैंने उसे गाउं के किनारे जाते हुए देखा था कमला वहां से जाती है और कववा कहकर पुकारने लगती है तब ही वो बाबा आ जाते है कववा, कववा क्या हुआ तुम है, तुम कववे को क्यों बुला रही हो कमला बाबा को सारी बाते बताती है मैंने उससे कहा था, कि इसमें बहुत खत्रा है जरा सिला परवाही और जीवन की कुर्बानी मुझे माव कह दीजे बाबा मैं अपने पोता-पोती को देख कर भावुक हो गई थी मुझे वक्त का पता ही नहीं चला कोई तो उपाए होगा जिससे मैं उसे वापस बुला सकूँ एक ही तरीका है तुम्हें अगले पांच जनम तक कोवे के रूप में ही जनम लेना होगा और साथ ही साथ अभी तुम्हें अपने पोता-पोती के साथ जाकर उस कोवे को काले बादल से आजाद कराना होगा तब जाकर तुम उसकी जगा ले सकती हो और उसे वापस बुला सकती हो ठीक है बाबा, मुझे मन्जूर है, मगर मैं उस काले बादल को उसके पीछे से भगाऊंगी कैसे? ये लो, इस त्रिशूल से तुम्हें उस राक्षस को मारना है, और वो यहां से गायब हो जाएगा कमला ने बड़ी हिम्मत करके अपने पोता-पोती को साथ लेकर उस राक्षस को मार दिया और फिर कववे के पास जाकर उससे कहती है, मैंने उस राक्षस को मार दिया है, तुम अब वापस आ सकते हो इतना कहते ही कमला कववे की जगा चले जाती है और वो जादूई कववा धरती पर वापस आ जाता है कववा राक्षस के चले जाने की वज़ा से बहुत खुश हो जाता है और फिर खुशी खुशी कमला के पोता-पोती को उनके घर छोड़ाता है और वो जादूई का हुआ फिर कमला के पोता-पोती को अपने जादू से मदद किया करता था